आज अटल जी के देह अवसान के साथ ही भारतिय रादनिती के आकास का दुरूत आरा नहीं रहा। अटल जी बहुमक्य प्रतिबा के धनी थे। इनके जाने के साथ ही देश ने एक अजाद सत्रू रादनिता कोया है। साहीत्य ने एक मुर्धन्य संवेदन सिल्क कभी को खोया है। पत्रकारिता ने एक स्वभावगत पत्रकार को खोया है। देश की संसद ने संसतावन से संसद में गरीबों की और देश की आवाज बने हुई आवाज को खोया है। भारतिय जन्संग से स्थापक सदस्य और भाजपा ने अपना पहला राष्टी अध्यक्स खोया है और करोड़ों युवाओं ने अपनी पिरेणा को खोया है अटल जी के न रहने से देश की रादनिती में जो रिक्तता खड़ी हुई है वो रिक्तता को लंबे समय तक भरना असंभव है अटल जी का व्यक्तित्व बहु आयामी होने के साथ साथ एक कुसल संग ठक के नाते पहले जन संग और बाद में भारतिय जनता पार्टी की नीव को डालना और एक बीज में से वटवरुक्स बनागने तक की यात्रा को अटल जी ने हम सभी कारे करता हूँ का मार्ग दर्सन किया देश बक्ति की जहां पर भी संसद में जरूरियात होती थी अटल जी उसके आवाज बने नकेवल भारतिय जनता पार्टी संसद का विश्वास होता था कि अटल जी जो कहेंगे वो देश के हीत में होगा और आज मैं मानता हूँ कि भारतिय जनता पार्टी के लिए तो यह अपूर्ण या क्षती है इसकी पूर्ती कभी हो नहीं सकती परन्तु देश के सारवजनिक जीवन में भी अटल जी जैसे व्यक्तित्व के जाने से एक अपूर्ण या क्षती हुई है मुझे लगता ही इसकी पूर्ती होना असंभव है अटल जी ने कई सारे मौकों पर चाहे वो इमर्जन्सी के खिलाब की लड़ाई हो चाहे कस्मीर में कस्मीर के लिए यूएन में आवाज बुलंद करनी हो चाहे दलगत रादनीती से उपर उठ कर बंगलादेश की लड़ाई के वक्त स्ट्रेंड लेना हो चाहे हिंदी को प्रमुक्ता से देश में फैलाओ के लिए आगे ले जाना हो चाहे एक बैलेंस नेता है नाते समस्याओ का समाधान करने की दिशा में पुरे देश को समाधान देने हो अटल जी ने हमेशा भारतिय जनता पार्टी के सिर्फ नेता के इनाते काम नहीं किया सारवजनिक जीवन के एक देश भक्त नेता इनाते पुरे देश का माधदर्शन किया है आज मैं भारतिय जनता पार्टी की और से भारतिय जनता पार्टी के दुनिया भर में फैले करोडों कारे करता और समर्थकों की और से गहरे दुख की समवेदना व्यक्त करता हूं और आज हम भारतिय जनता पार्टी के सभी कारे करता संकल्पवान होते हैं कि अटल जी जो काम छोड़ कर गए हैं वो पार्टी के मिशन को हम आगे ले जाएंगे मित्रो अभी साड़े नौ बजे से अटल जी के अंतिम दर्शन के लिए यहाँ पर उनके निवास्तान पर ही व्योस्ता की गई है सुबे साड़े साथ से साड़े आट बजे तक यहीं निवास्तान पर भी अटल जी के अंतिम दर्शन होंगे नौ बजे उनके पार्थीव सरीर को भाजपा मुख्याले छे एक दिन्दयल मार्ग पर ले जाये जाएगा और एक बजे उनकी अंतिम यात्रा निकलेगी और चार बजे राष्ट्रियस मुती स्थल पर उनके अंतिम संस्कार किये जाएगे मैं जानता हूँ व्यक्ति के जाने से विचार खतम नहीं होते हैं व्यक्ति के जाने से आंदोलन समाप्त नहीं होते हैं व्यक्ति के जाने से विचारदार आए उनके कर्तुतों के गारण ज्यादा ध्रड होती है आंडोलन और पैने होते हैं और हम सभी भारतिय जनता पार्टी के कारेकरता अटल जी के आज दुखद निधन के अउसर पर देश को आगे ले जाने के लिए उन्ह एक बार संकलपित ह कर देश को आगे ले जाने का भारतिय जनता पार्टी का जो अभियान है उसको आगे बढ़ाएंगे इसका मैं देश को आस्वसन देता हूं अटल जी का परिवार भारतिय जनता पार्टी के कारेकरता और अटल जी के चाहने वाले बलों से भी उपर उठकर दुनिया भर में जो बिखरे हुए हैं सभी को ये दूख सहन करने की परमात्मा सक्ति दे ऐसी परमात्मा से प्रात्ना करकर मेरी वाहने को विराम देता हूँ धन्यवाद। जो बिखरे हुए हैं सभी को विराम देता हूँ धन्यवाद। कर दो दो एक परमा देता हूँ जो बिखरे हुए हैं सभी को विरे को विरामा से भी को विरामा से एक बिखरे हूँ देड़ को अव्द्याद मेरी देचित प्रादों इद्वारा का विरामा दें से याख हैं… झाल झाल